और ये भाजबा का राजनिती का अक्रोश और आहत होना आपको दिख रहा है ये देश का नहीं दिख रहा है ना ये हिंदु धर्म को मानने वालों का दिख रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग जो नै नै धर्म भीरू बने हैं देहिक देविक भौतिक तापा राम राज नहीं कहूं वियापा 44 प्रतिशत बेरोजगारी की दराईए कल 20 से 25 साल की युवाओं में तो राम राज में तो उनको employment मिलना चाहिए उस पे चर्चा होनी चाहिए उस चर्चा से बचे रहिए इसलिए विभत स्राजनिती करण चीजों का करते रही है राम राज में तो नहीं है कि आदिवासी के सिर पर आप पिशाप करिए भाजपा ने इस देश को बहुत तरीके से बाटा भाजपा ने जाति में भाजपा ने लाइंग्विज पर बोलने पर आप किसकी पूजा करते हैं कौन सी वेश-भूशा पहनते हैं हर तरह से बाटने का प्रयास किया पिछले 48 घंटे में इतना आक्रोश इतने आहत लोग दिखे जो भाजपाई मैनुफाक्चर्ड आक्रोश और आहत था वो काफी चरम सीमा पर भी पहुँचा अपना पिछले 48 घंटे में मैं दो चार बाते धर्म के बारे में और जो धार्मिक बाते हो रही हैं उसके बारे में कहना चाहती हूँ धर्म जो है वो व्यक्तिगत आस्था का विशे है हम में से हर व्यक्ति किसी ना किसी धर्म का अनुवाई है धर्म के मूल्यों को लेके जीता है धर्म के मूल्यों को लेके मानता है तो जब धर्म व्यक्तिगत आस्था का विशे है तो उसका इतना विभत्स राजनती करण क्यों किया जा रहा है क्या उसका इतना विभत्स राजरती करण होना सही है ये पहली बात मैं आपके सामने मुखरता से रखना चाहती हूँ दूसरी ज़रूरी बात धार्मिक अनुष्ठानों का काम धार्मिक अनुष्ठानों को करने की विधी धार्मिक अनुष्ठानों को करने का तरीका धार्मिक लोग जो संबंदित हैं जो इसको करते हैं उन पर छोड़ देना चाहिए और ये सिर्फ मैं नहीं कह रही हूं या सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं या ये तमाम लोग देश में नहीं कह रहे हैं यही कहना इस देश के चार शंकराचारियों का है। बहुत लोग जो आक्रोश हैं, जो आहत हैं, जो लगातार शोज कर रहे हैं, आपका कहा था यह आक्रोश? आप क्यों नहीं आहत हुए? जब हिंदु धर्म के सर्वोच, चार ग्यानी जिनको बोला जाता है, जो चार शंकराचारे हैं, जब उन्होंने निर्णाय लिया कि वो योध्या नहीं जाएंगे, यह आक्रोश क्यों नहीं आया? यह आहत क्यों नहीं हुए? वो धर्म भीरू कह थे, यह मैं जानना चाहती हूँ, शंकराचारे का अपमान या उनको ना बुलाने का जो गलत तरीका था, इस पर क्यों नहीं लोग आक्रोशित हो रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग जो ने ने धर्म भीरू बने हैं, वो इस बात को नहीं मानते हैं और यह शाद नहीं जा तरी थी, और उससे एक तरह से पूरे देश को जोड़ा था, उत्तर में आपका जोशी मठ में, पिर पूर में आपका गोवर्धन मठ, पूरी में स्थित, दक्षण में शिंगेरी शार्दा मठ, और पश्चिम में द्वारका पीठ, और इन चारों शंकराचारियों ने निर चानों में, धार्मिक परंपराओं में, सनातन संस्कृती में, राजनिती करना सर्वता गलत है, हम कहां जाने से मना कर रहे हैं, हम 22 तारिक को, और ये बात हमारे अध्यक्ष ने कही है, हम 22 तारिक को, जो अयोध्या में, मोदी जी के नाक के नीचे, मोदी जी की प्रेजन्स और RSS संग के प्रमुख की प्रेजन्स में हो रहा है उसमें नहीं जा रहे हैं जहां हमारे शंकराचारे नहीं जा रहे हम जो विबत्स राजनिती की जा रहे हैं उसका हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं और ये भाजपा का राजनिती का अक्रोश और आहत होना आपको दिख रहा ह ना ये हिंदु धर्म को मानने वालों का दिख रहा है और रामायर क्योंकि भगवान राम की बात हो रही है तो रामायर की सबसे बड़ी सीख तो यह है देहिक देविक भौतिक तापा राम राज नहीं कहूं व्यापा 44 प्रतिशत बेरोजगारी की दराईए कल 20 से 25 साल के युवाओं में तो राम राज में तो उनको इंप्लॉइमेंट मिलना चाहिए उस पे चर्चा होनी चाहिए उस चर्चा से बचे रहिए इसलिए विभत स्राजनिती करण चीजों का करते रहिए राम राज में तो नहीं है कि आदिवासी के सिर पर आप पिशाप करिए राम ने तो शबरी के बेर खाये थे तो असलियत ये है कि धार्मिक अनुष्ठानों का काम जो हमारे साधु संत समाज हमारे शंकराचारियों को करना चाहिए वो अब भाजपा ने उसका बीड़ा बाटा भाजपा ने जाति में भाजपा ने लाइंग्विज पर बोलने पर आप किसकी पूजा करते हैं कौन सी वेश्भूशा पहनते हर तरह से बाटने का प्रयास किया लेकिन पहली बार भाजपा ने सनातन धर्म को ही संप्रदायों में बाट दिया कुछ जो वक्तव भाजपा के और उनके लोगों के अयोध्या से आ रहे हैं सुन लीजे तो लगेगा सनातन धर्म को संप्रदायों में बाटने का काम आर्थी जनता पार्टी ने किया है कॉंग्रेस पार्टी व्यक्तिकत आस्था को सरवोपरी मानती है कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा कहा है और हम हमेशा मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे जैसा की पवंजी ने यहां पे का गिरजहगर गए है और आगे भी आस्था के अनुसार जाते रहेंगे आपकी जानकारी के लिए बता दू उत्तर प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी 15 तारिक को सारी कमिटी वहां के तमाम नेता जेनरल सेक्रेटरी इंचार्ज के साथ अयोध्या दर्शन के लिए जा रहे है तो किसी पर कोई पाबंदी नहीं है ये व्यक्तिगत इंविटेशन आया था क्योंकि वहां पर इतना विभत्स राजरती करण देखा गया हमने 22 तारिक को जाने से इंकार किया हम सब को स्वतंतरता है अगर मैं और पवन जी भी जाना चाहिए हमें पूरी स्वतंतरता जो पाठी को है हम में से कोई कभी भी जा सकता है तो इसका जो विभत्स रूप दिया जा रहा है जो आक्रोश है उस आक्रोश पर दो-चार शोज ये भी होने चाहिए कि हमारे शंकराचार इसका बहिशकार क्यूं कर रहा है क्योंकि शंक्राचारे का अपमान हिंदू धर्म के अनवाईयों का अपमान है